बीजेपी गौवर्मेंट में बैटे वे मोधी जी को फिल वक्त रिजाइन कर देना चाहिए अगर वो महसूस कर रहे हैं कि उनके अंदर जरा सी भी शरम बची है तो तो ये बड़ी शरम की बात है नुपर शर्मा को तो हम कहेंगे वो सबसेटी एजेंट है उनके प्लैशेमी के हरकत में अरेस्ट होना चाहिए और उसको सक्से सक्स सजा होनी चाहिए सरसर ये हिंदुस्तान की सरसर भारत की और इस मुल्क इंडिया की ये बहुत बड़ी इंसल्ट है देखी हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जो मुल्क किसी का नहीं है बलके वो सब का है इस मिट्टी से हमारे पुर्जे भी कहीं नहीं जाते आप तो बे औप बंगॉल में बहा दिये जाते हैं और उसके बाद पैसिफिक ओशन में निकल जाते हैं मैं वल्चर से, मैं बीफ्ट से और मैं अंद भक्तों से कत्यी बात में कर रहे हैं। बीजेपी का तो हमेशे से शेवा राइन के बाप दादा सावर करके टाइम से यही करते आए हैं। वारा तेरा मुल्क हैं जिन्होंने सिर्फ एक स्टेट्मेंट पास किया तो आप माफि मांगने की नौबत पे आगए। जो सत्तावन मुल्क आगर आवाज उठा देंगे तो आप कहों स्टैंड करेंगे। कानून बनता है तो किस चीज के लिए कि कब्ड हम कितने बहुने के बहुने के बिखे हमें कितनी जोर से अल्लाहु अक्पर बोलेंगे। कानून बनता है तो आप आपने प्लेट में क्या घाें। ऐसी वलचर ग़र्मेंट हमको नहीं चाहिए। नितिश कुमार तुम शरम करो, जानवर हैं ये लोग, क्योंकि जो रिलीजिस होगा, वो कभी किसी दूसरी रिलीजिन को डिस्रेस्पेक नहीं करेगा, हिमिलियेट नहीं करेगा, इंसल्ट नहीं करेगा. आज हम यहाँ पे, वोमेन इंडिया मूवमेंट की तरफ से, एक प्रेस मीट कर रहे हैं, जिसमें हमारा पहला एजंडा जो है, वो आप सल्ले लिए वसल्लम की ओपर ब्लैस्वेमी का है, जिसमें की आप सभी जानते होंगे, चुकि आज कल हम सभी सोशल मीडिया से जुड़े एक नाशनल टीवी पर इंसल्ड की, और जिसे मुसल्मानों ने करते ही बर्दाश नहीं किया, और उसके बाद से हिंदुस्तान का महौल जो है, वो बे इंतहा गरम हो गया, आज जब हम ब्लैस्वेमी के ओपर बात कर रहे हैं, तो कुछ ऐसे इसे हैं, जिन पर हम समझते हैं बोलना बे इंतहा जरूरी है, सबसे पहला इशू कि इस वक्त दुनिया के कुछ बारा चौदा ऐसे मुल्क हैं, जिन्होंने की ये जब खबर उन तक पहुंची तो उन्होंने भी इसमें जो है, अपना एहतिजाज दर्ज करवाया, लेकिन उनका एहतिजाज कुछ अलग त वेंकाया नाइडू, जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट है, वो कतर में थे और वो एक डिनर पे इंवाइटेट थे, जैसे ही कतर की तरफ से इस ब्लैसमी के खिलाफ आवाज उटी, तो उनका डिनर जो था वो कैंसिल कर गया है, सरसर ये हिंदुस्तान की, सरसर भारत की और इ ये फ्रिंज पार्टी, उनका ये मानना है कि नुपुर शर्मा या इसके अलावा और भी जो दो चार लोग उनके साथ चामिल है, जो अभी भी फिल वक्त भी मुस्तकिल, कंटिनियस्ली आप सरसंद को निशाना बनाए जा रहे हैं, और हमारे मुसल्मानों के सेंटिमेंट, हर दिम जाएं कि हर्ट हो रहे हमें तक्रीफ पहुंच रही है, देङे हैं यहां पर अपना जाते हीं कि इतजाज़ गर्ज कराने का जो मैंन मक्सद हैं जो यह हैं कि हम अपना एक मेसेज कंवे करना चाहते हैं, प्रोटेस्ट पुरे अंदुस्तान में हो रहे हैं, होती है मुल्क की डिगनिटी और पैट्रियोटिज्म क्या होता है वो भी हमारा साथ दे रहेंगे हमें खुशी है इस बात की क्योंकि यही तो हमारे इस मुल्क की खुबसूरती है लेकिन देखिए औरत होने के हिसाब से मेरी मुवमेंट पूरी वुमेन इंडिया मुवमेंट की तरफ से हम आज यह बात यहां पर कत्यी बिल्कुल साफ तरीके से कन्वे करना चाहेंगे कि इस तरीकी जो भी हरकते हो रही है उसमें ऐसा नहीं है कि मुसल्मान औरतें कहीं न कहीं पीछे हैं हम भी मुस्तकिल अप आप सव हस्तियों में सबसे नंबर वन पर आते हैं यह हम नहीं कह रहें आप जाएए युएसे के स्कॉलर्स को पढ़ लीजिए आप जाएए फ्रांस और दूसरी यूरपेन कंट्री के हिस्टोरियन्स को पढ़ लीजिए उन्होंने भी आप ससम को क्रिटिसाइज करने के जबके वो इसलाम से तालुक नहीं रखते फिर भी आपने कहा कि सौ इंफ्लुएंस मोस्ट इंफ्लुएंस पस्नाल्टीज में आप ससम का नाम सबसे उपर आता है जो मुल्क किसी का नहीं है बलके वो सब का है आज जिस तरीके से वाइलेंस कर जा रहा है जिस तरह से हेट् लव ट्रैप भी चलाया जा रहा है काफी चीजें थी जिसके ओपर हम खामोश रहें हमने शांती बनाए रखी क्योंकि जितनी महबत मुसल्मान अपने मुल्क से करता है कोई दूसरी कौम अब तक इसका सुबूत नहीं देती सबसे बड़ी चीज मरने के बाद भी हम इसी मि उपुर्शर्मा का जो बयान आया और उसके बाद जो बाहर की दुनिया में हरकम मची किस तरह मुसलिम देशों ने इसके खिलाफ जो है अपने एतिजाज दर्च करवाई यहां तक की बाइकॉट चुरू हो गया इंडिया का बाहर के मुलकों में तो बींग ये इंडियन परिशानियों का सामना करना पड़ा तो यह बड़ी शर्म की बात है नुपर शर्मा को तो हम कहेंगे वो सबसेट्री एजन्ट है में एजन्ट कौन है किसने इतनी ताकत दे दी किसने उनको इतने इतना बैक अप दे दिया जिसके कहने पर उन्हों ने आके खुले आम नैश सरासर जूट है यह अंदर-अंदर सब मिले हुए आप देख लेना जब यह मामला ठंडा हो जाएका तो यह वही फ्रिंज एलिमेंट से जो वापस हमको पारलेमेंट में कहीं बैठे में नजर आएंगे तो हम इस बात से बिल्कुल इक्तिफाक नहीं करते हैं और यह कह देन को पूरी दुनिया के सामने शर्मिंदा किया है इतनी शर्मिंदीगी का हमको जो सामना करना पड़ा है काइदे से बीजेपी गौर्मेंट में बैटे वे मोधी जी को फिल वक्त रिजाइन कर देना चाहिए अगर वो महसूस कर रहे हैं कि उनके अंदर जरासी भी शर्म बच है और उससे क्या हो रहा है कि वाइलेंस जो है वो थमने का नाम ने ले रहा है अब आप देखिए कि कानपूर में बहुत पीस्फुल तरीके से हमारे लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे प्रोटेस्ट हमारा कॉंस्टिटूशनल हक है मरते दम तक हमसे यह कोई छीन नहीं सकता ह हम इस मुल्क में जो इतना स्ट्रगल कर रहें बेसिकली हम कॉंस्टिटूशन को बचाने की लडाई लड़ना है तो पीस्फुल तरीके से प्रोटेस्ट करने वालों को जो है पथर बाजी की गई और उसके बाद जब यह वाइलेंस बहुत ज्यादा बढ़क गया तो उसमे गिरिफतारी भी जो है वो उन्हीं लोगों की हो गई जो बिचारे कते किसी तरीके से किसी क्राइम में शामिल नहीं थे तो आप यह देखी कि नाइंसाफी की हद कितनी दिन बढ़ती जा रही है यानि कि हम ही जो है मजलूम भी है और हमें ही जालिम भी ठहरा दिया जा रहा है अब एक जो नुपुल शर्मा के केस में एक नई और ताजा जो निउस सुन निकल के आई है कल से ट्विटर के ओपर यह बहुत ज्यादा वाइरल हो रही है कि नुपुल शर्मा के ओपर F.I.R. काटने के बाद कुछ ऐसे जर्नलिस्ट हैं जिसमें मुस्लिम के ही नाम ज् जानता है यानि नाइंसाफी की हद यह देखिए कि जिन लोगों ने आवाज उठाई जिन लोगों ने इस वाइलेंस की शिकायत करी कि यह गलत हो रहा है इसे रोकना चाहिए आप ने उनको उल्टा कटगरे में खड़ा कर दिया उनके यह खलाफ F.I.R. काट भी तो जितने इसे भी जर्नलिस्ट है और वो बहतरी जर्नलिस्ट है मैंनी कहती हूँ आप सोच लोगे कि मेरी कम्यूनीटी के शायद इसलिए मैं कहना चाहूंगी कि वह बहतरी ने आप दूसरे लोगों से पूद लिजिए जो कंट्री के इन्टेलग्चल से मैं यहां पे बात उन लोग तो उसे कत्यी बात नहीं कर रहे हैं तो हमारा पेखाम जो है हमारी देश में रहने वाले उन साउंड लोगों से है पीस्फुल लोगों से है जो कंट्री की साख बचाने में लगे रहते हैं तो ये बिचारे जिनका F.I.R. में नाम काटा गया कि चीजें अपने हिसाब से चल रही है नाइंसाफी अपने राओ पर जा रही है तो फिर मजबूरान हमें कोई दूसरा रास्ता अपनाना पड़ेगा हम कोई सक्ट एक्षन लेंगे और हम वही एक्षन लेंगे जिसका हमको जो है मतलब के खानून में रहते वे यह नोंने इंदुस्तान को शर्मिंदा कर दिया पूरी दुनिया के सामने, तो गयादे से बीजे पी को रिजाइन करना जाए हम इस बात से सहमत नहीं है, कि नुपर शर्मा को छे साल के लिए निलंबित किया गया है, और उसके उपर से फायर करें, हम सजा की मांग करते हैं, सरा सर, उसके बाद दूसरा मुद्दा जो है, वो यहां पर यह है, कि जिस तरह से कानपूर वाइलेंस हुआ, कोई एक ऐसी वीडियो नहीं है, जो वाइरल नहुई हो, जो लोगों तक ना पहुंची हो, यानि कि जाहि प्रिकुलर कम्यूटी को निशाना बनाया जा रहा है, आप देखिए कल, आपके कोलार में, करनाटगा में, क्रिश्टन को निशाना बनाया गया, एक बहुत बड़ा स्टैच्यू था, जीजस का, जिसे तोड़ दिया गया, और घुसके नंज को मारा गया, उसके बाद हमार प्रिस्ट्ट उनको उनके घरों में जाके मारा गया, बात हिंदू- मुस्लिम क्रिश्टं की हर्गिज नहीं है, बात यहां पर और और से स मैं मजलूम और यहां पर आप है, यसमन मुल्क में विताय मजला्ण करा हूंए किये हमारे नाम decipher भ़ाइब हमें जागाज दिखाने की ज सुराइब हमारे नाम इन्डिया गेट पे लिखा हुआ है जिस को प्रूफ चाहिए जानके इंडिया गेट पर नाम पढ़ ले। उसको पत्हाचा चलना बहांगा कि किस ने कितना खुन बहाया और किस ने कितना पानी पाया और किसने कितनी माफिया माँगी बीजे पी का तो हमेशे से शेवा राइन के बाप दादा सावर करके टाइम से यही करते आए हैं यह पहले जो है चाटू कारिता करते हैं यह घद्दारी करते हैं उसके बाद यह माफिय ले के चले आते हैं मेरी समझ में यह आता आखिर हिंदुस्तान की जंटा उनको कब तक माफ़ करती रहेगी हिंकी इस बेकार की हरकतों से इस फुदूल की हरकतों से घुंडा गणर्बिस है गार्मेंट नहीं बलकि होनुदी करिमिले में भिल्बवर प्रूर्म का sait ओड़ वाइवल मुश्किल हो गया, इस्ट्रगल करना पड़ा अपने लाइवलि हुट के लिए आखरी गौवर्मेंट कहा जा रही है, और आज जो सबसे बत्तरीन दिन दिखाया, कि दूसरी देशों को जब बाइकट चुरूआ तो आप माफी भी मांग रहे हैं, अभी तो एक और सजा जो है, वो बीजेपी गौवर्मेंट को मिलनी चाहिए, इसके अलावा हमारे एक मुद्दा जो और है, आज यहां पर बात करने का वो है, कठियार बिहार में, कुछ दूनों पहले, माई नूर नाम की एक बच्ची, जिसके साथ गैंग रेप होता है, गैंग रेप ह पतलब के परसनालिटी भी हैं, जिनके खिलाफ एक्शन हुआ, एक्शन में क्या हुआ है, कि सिर्फ बहुत ही टेंपरेरी और फर्मालिटी की तौर पे एक गिरिफतारी हुई है, देखिए, इस मुल्क में हर दिन क्राइम का रेट बढ़ता जा रहा हर सोला मिनट पर एक र लेंग्वेज की बोलने वाली हो, आखिर हम इतने दरिंदे कैसे हो गए है, हम ऐसी अथारिटीज में रह रहे हैं, हम ऐसे स्टेट में रह रहे हैं, जहां पर बैठे वे लोगपावर में जो हैं, उन्हें इनसानियत नाम से कोई मतलब भी नहीं रह गया है, उने कोई फिकर नहीं रह गई कि इस तरह के कानून बनाए जाए कि आखिर इसकी रोक थामो देखिए क्राइम होगा क्राइम हो रहा है अब यह कहा जाता है जो बहुते हैं कि और भी मुलकों में क्राइम होता है ठीक है क्राइम होता है लेकिन क्राइम को रोकने के लिए कानून भी तो बनता ह ये वो मुल्क हो गया है, जहाँ बिल्कोल जंगल राज है 2014 से, किसी भी क्राइम के लीए कोई नया कानून नहीं बना कानून बनता है तो किस चीज के लिए कि कपड़े हम कितने पहनेंगे कानून बनता है तो इस चीज के लिए इस गौर्मेंट को पावर से हटाना बहुत ज़्यादा जरूरी हो गया है ऐसी वल्चर गौर्मेंट हमको नहीं चाहिए बहराल उस माहिनूर के लिए अभी तक हमको कोई सैटिसफेक्टरी एक्शन सुनने में नहीं आया हमारी और हमारी मुवमेंट की ये बहुत स्टिक्ट एक डिमांड है कि नितिश कुमार तुम शरम करो है तुम्हें जिसे कहते हैं कि घैरत आनी चाहिए इस तरह के बिहार में जो केसे होते हैं अभी दो चार लिंचिंग के कैसे भी बहुत दर्दनात सुनने को आए और आप ये देखिए कि ये तो वो केसे के बाद हम कर रहे है उन केसे के लिए हम आवाज उठा रहे हैं जो हम सुनते हैं अभी कितने वो केसे हैं जो दबा दिये जाते हैं कितने वो केसे हैं जो सुनने में भी नहीं आते हैं तो आप बता लीजिए आप लगा लीजिए कि क्राइम का क्या रेट हो गया है कहा जा रहा है मुल्फ उसके माबाब बच गए वो भी जिन्दा नहीं जिन्दा लाज की तरह लेकिन कम से कम जो दरिंदे उनको ऐसी सजा देनी चाहिए इतनी सक्त कि आइंदा इस तरह की क्राइम करने से पहले क्रिमिनल सो बार सोचें कि ये क्या हो रहा है और उनके साथ आगे क्या होगा तो कम से क कहीं तो जाके इस क्राइम के ओपर लगाम लगनी चाहिए आखिर हिंदोस्तान को इन्होंने रेपिस्तान बना दिया है पिछले आठ सालों में इस मुल्क कुछ नहीं मिला ना एकनामी के नाम पे ना पॉलिटिक्स के नाम पे ना सोशल पीस के नाम पे हैं और आप के यृजरी में आते है यह हमारा सवाल है यह हमारी डिमांड और यह हमारी अटेंशन कॉल है अगर हमारी दिमांड पर गोरृर्ट्पर गोर टानों तक पहुंचती है तो इसका अक्षिनव लिया जाए वरना यह है कि हम अपने दूसरे कॉंस्टिटूशनल हक जो हें उनका इस्तिमाल करके आगे पढ़ें देखें एक बात सुनें जब बाप दादा जो बैठे में हैं पावर में वो सीधे सीधे पूरी एक कम्यूनिटी को बगार डरे बगार हिले हमारे उजू पाक सिसम के ओपर ब्लैस्टमी कर सकते हैं तो यह जब इनकी छोटी छोटी हो रहा है चाहे वो ग्यानवापी मस्जित को ले लीजिए चाहे वो आप अजमीर की दरगा को ले लीजेज ये लोग क्या है यह खुद कोई religion में बिलीफ करने वाले लोग नहीं मैं आपको बताओ अगर आप history की किताब उठा ले state की किताब इस्टेट बोर्ड की किताब उ जिन्हों ने सिर्फ एक ही बात प्रीच की इंडिया में कि गिव रस्पेक्ट डू रस्पेक्ट फॉर आल रिलीजन्स ठीक है यह अपने आपको कहते हैं हम आरियन समाज है हम ब्रह्मो समाज है जरा उस समाज की टीचिंग को पढ़ ले मैं आज ही यह चैप्टर स्कूल में प खाप पहन के यह चैप्ट अगर आप लोग समझते हैं कि यह किसी पाटिकुलर क्म्यूनीटी के नहीं यह सब वाइल्ड लाइफ है यह सब जिसे कहते ही जानवर हैं यह लोग क्यूंकि जो रिलीजेंस होगा वह कभी किसी दूसरेे रिलीजस शोगा को डिस्रस्पेक्ट न गॉड, अभ तरीका अलग अलग है मानने काुछ devo कहते हैं कि इस मूर्थी में उनको बग़वान नजराता बहुत अची बात है वो इस मूर्थी को मानते हैं कुछ देनि को घूस को मानते हैं कि हम हमारे हुकूमत में बैट गए हैं और इनों ने मुल्क को पूरी तरीके से डॉमिनेट कर लिया है किस विज़ा से डॉमिनेट कर लिया है कि इनों ने जहनों को जो कच्छे जहने आने वाली जो यंग जनरेशन उनके हाथ से पैन ले लिया और उनको तलवारे दे तो सरासर हम तो देखे एक बाशनी राजा सिंग है या इस तरहे के अलाब अलाब अबत्तर दिन रात अब तो बहुत सुनने में आएगा क्योंकि इनको हवा मिल रही है यह गॉर्मेंट से बैक अप किये लोग है यह यह उटके नहीं आ गये है तो इनको लगता है कि इनके पीछे क्या होगा कल हमारे जो दोवल हैं जो डिफेंस के हमारे फॉरिन कंट्रीज में जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उन्हों भी कह दिया है कि जब वह फॉरिन कंट्रीज गए तो उनको जिस तरह की शर्मिंदीगी का सामना करना पड़ा आप सोचिए तो उसके बाद वहां से श हिंदूस बहुत अच्छे साउंट भी तूरोग उते हैं यह उन्दूस तो राام को मानने वाले लोग हैं एक इस मुछ नहीं हुए कुछ नहीं हम इस्जत करते हैं हर क्रिफान की हर हिंदू की हर जैन की जो इस मुल्क में रहता है यह जो मुट्टी बर लोग आगे इनका त मूस्जित निकल जाती है अगर आप कहते हैं कि ये मुल्ग आपका है अगर उनका यह मानना है कि ये एक हिंदुत्वा नेशन होना चाहिए ये हिंदुत्वा का मतलब के मुल्क होना चाहिए और इसलिए मूर्दी निकल आती अगर आप वाकिए अपनी मूर्दियों को रिस्पेक्ट देना चाहते तो मुझे बताईए कहीं से खोद के निकाल कि किसी के नीचे से क आपको तो चाहिए कि आप इज़त से जहां आपको मूर्दी अगर मिल भी रही है अकिकत में तो निकालिए उसके नाम पे एक मंदिर बनाईए मंदिर में बहुत इज़त के साथ इस मूर्दी को रख कि उसकी पूजा कीजिए आप दूसरों के घर में कबजा करके क्यों रह होगा वो तो चाहरे होंगे कि अगर तुम मेरे असल भक्त हो तो मेरे नाम पे अलग से जमीन लो पैसा खच करो बलके अपने घर कारोबार अपनी प्रॉपटी बेज दीनी चाहिए जो हिंदुत्वा इडियोजी के लोग है और उन्हें शिव के नाम पे बड़िया मंदिर म मतला हम फेड़ अप हो गए हैं लोगों से और यह ज्यादा नहीं है अभी आप देखिए एक ट्रेंड चला दिया बाइकॉट कतर एर्वेज मुझे बापता है जिन लोगों ने ट्रेंड चला है बाइक गॉड ये डेर्ड लाख लोग जिनों ने ट्वीटर पे ट्वीट कि वाले लोग हैं ये ये कहते हैं कि बाइकॉट कतर एर्वेज अच्छा बाइकॉट वो भी एक ट्रॉल हो गया कि मतलब कि हसी आई लोग हस रहे थे एक वाशिदेव का नाम का आदमी है आप उसकी हुलिया देखिए अरे हमें इनसान को अपनी उकात में रहना चाहिए हमें आप आणा सिरिया यह भी एकड्य O तो बिलावजी अपनी हशी लडवाना बिलावजी हपनी बैजतसी करवाना मैं तो कहते हूं को चाहिए पने जितनी अंडबकतं इन सब को ज़ेल में डालो जितने ऐसे well वेठ़् चानल चल रहे हैं और जो डिबेंट करते हैं इन चैनल infamous dropped colour lillbit लोग इंब बहन के बहने से मुझे बताइए कि का आप बताएंगी कि कोलो पड़्य टोक्या आप कह सकते हैं कि यह कोट पैंट और टाई लगाए में तो यह पढ़े लिखे हो गए नहीं पढ़े लिखे होने के लिए जब जुबान कुलती है तो लॉजिक से बात करना ज़रूरी होता है मैं यहाँ पे एक बात और भी कहना चाहूँगी मेरी कम्यूनिटी के वो लोग जो रेंटेड हैं और इन वल्चर चैनल्स पे चले जाते हैं पांच-पंच हजार रुपे मिलते होंगे भाई हमसे ले लो मगर खुदा के वास्ते इज़त मत बेचो मैं यह मैसेज देना चाहूंगी कि जो लोग ऐसे चैनल्स पे जो मालूम है कि कोम्यूनल चैनल है हमें मालूम है कि उन्हें रेंट पे लेकर वॉइलन्स फैलाने का काम गिया जा रहा है उन चैनल्स पे हमारी कम्यूनिटी के हमारी से मतलब जो भी पढ़े लिखे लोगे जो अपने आपको स्कॉलर कहते हैं, वो जाके बैठ जाते हैं, वहाँ पे उनकी बेज़ती होती है, उनको बोलने नहीं दिया जाता है, इस तरह के डिबेट से क्या होता है, क्योंकि हर घर मे काम हो रहा है, यह लोगों के माइंड को पल्यूट करने का काम हो रहा है, तो मैं समझती हूं कि सबसे पहले तो जो इंटेलेक्शल्स हैं, उनको सबसे पहले बाइकॉट करना चाहिए इन वल्चर चैनल्स का, कि कत्ता ही वो नहीं जाएंगे, कोई डिबेट में वो पार्ट कि करने कि तरे कि में समझत penso रहा है, ज्युस्कें उल्यूत करने तो ईंटेम जाएंगे, कि अवे शाइंगे, कि काम श्मय भु झाल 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 झाल